अमेरिका में अगले महीने यानी नवंबर में राष्ट्रपति का चुनाव होना है और इस चुनाव से पहले अमेरिका जाने का सपना देख रहे भारतीयों के लिए एक बहुत अच्छी खबर है, GIFT है। भारत में अमेरिकी मिशन ने पर्यटकों, कुशल श्रमिकों और छात्रों सहित भारतीय यात्रियों के लिए अतिरिक्त ढाई लाख Visa अपॉइंटमेंट जारी किए हैं। अधिकारियों ने कहा है कि हाल ही में जारी नए Visa अपॉइंटमेंट भारतीय आवेदकों को समय पर इंटरव्यू देने में मदद करेंगे, जिससे यात्रा में सुविधा होगी, जो लोगों के बीच आपसी संबंधों की रीढ़ है और अमेरिका भारत संबंधों को मजबूती प्रदान करेगा। भारत में अमेरिकी राजदूत एरिक गसाटी ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी और राष्ट्रपति जो बाइडेन ने Visa प्रक्रिया में सुधार और तेजी लाने के लिए एक एम्बिशियस टारगेट निर्धारित किया था। मुझे ये कहते हुए गर्व हो रहा है कि हमने उस वादे को पूरा किया है। एशियाई और अमेरिकियों के लिए राष्ट्रपति आयोग के एक भारतीय अमेरिकी सदस्य ने इस कदम का स्वागत किया है। एशियाई और अमेरिकियों मूल हवाईयन और प्रशांत द्वीप समूह पर राष्ट्रपति के सलाहकार आयोग के सदस्य अजय भुटोरियो ने कहा कि ये पहले प्रस्तुत की गई मेरी सिफारिशों में से एक था कि डायरेक्ट काम हो। अमेरिका जाने के इच्छुक परिवारों और छात्रों सहित भारतीय यात्रियों की सहायता के लिए एक महत्वपूर्ण कदम है। साल 2024 में 12 लाख से ज्यादा भारतीय अमेरिका की यात्रा कर चुके हैं, जो तो 2023 में इस अवधि की तुलना में 35% की वृद्धि है। अमेरिकी दूतावास ने बयान जारी करके कहा कि भारत में अमेरिकी मिशन ने लगातार दूसरे साल 10 लाख गैर प्रवासी Visa आवेदनों को पास किया है और इस गर्मी में हमारे छात्र Visa छात्र Visa सत्र के दौरान इस प्रक्रिया को आगे जारी रखेंगे। छात्र एप्लीकेंट भारत में हमारे 5 वाणिज्यिक दूतावासों में से एक में अपॉइंटमेंट प्राप्त करने में कामयाब हैं और चुनाव से पहले भारतीयों के लिए ये शानदार अमेरिकी GIFT है।